नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त अखिलेश और आप देख रहे हैं अनकही बात अखिलेश के साथ। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने टॉक शो में ऐसी ऐसी पर्सनालिटीज़ को लेकर आते हैं कि जो समाज के लिए बहुत अच्छे कार्य कर रहे होते हैं, या आईएएस हो, आईपीएस हो, मिनिस्टर्स हो। आज हम एक ऐसी शख्सियत को आपसे रूबरू कराने वाले हैं जिन्होंने समाज के लिए बहुत कुछ किया है और उन्होंने प्रेगनेंसी पीरियड के दौरान में भी कोरोना के काल में सारे लोगों की मदद की है। ऐसी एक शख्सियत से आपको रूबरू करा रहे हैं जो कि WISDOM TREE FOUNDATION की डायरेक्टर हैं और आपका Chouksey कॉलेज की डायरेक्टर हैं, जिनका कि नाम है Palak Jaiswal। पलक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
जी नमस्कार, thank you so much Akhilesh
Palak ji, आप बताएंगे कि आपने कोरोना काल के दौर में बहुत अच्छे अच्छे कार्य किए हैं, तो ये प्रेरणा कहाँ से मिली है आपको?
अ, कहा जाता है कि अच्छे कार्य करने की प्रेरणा के लिए आपको किसी की ज़रूरत नहीं होती है। आप अपने परिवार से सबसे पहले सीखते हैं, जब आपकी अपब्रिंगिंग किस तरीके से हुई है। तो मैंने अपने परिवार में हमेशा से बचपन से ये चीज़ देखती आई हूँ कि किस तरीके से मेरे पेरेंट्स किस तरीके से सेवा करना चाहते थे, किस तरीके से लोगों की मदद करना चाहते हैं, चाहे वो छोटे रूप में हो चाहे बड़े रूप में हो। बट मैंने बचपन से ये चीज़ सीखी है, चाहे अ, मंदिर में चाहे जैसे गरीबों में खाना बांटने के लिए जाना हो, तो वो बचपन से मुझसे करवाते आए हैं। जब मैं अ, क्लास फिफ्थ में थी, मुझे उससे पहले का तो याद नहीं है, लेकिन हाँ पाँचवीं कक्षा से मुझे याद है कि मैं, मेरा ये नियम था हर मंगलवार हर संडे को वो मुझ, मुझे कहते थे कि ये लेके जाना है और अपने हाथ से आपको ये डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो वो शायद वो छोटी सी शुरुआत थी, लेकिन उस तरीके से फिर वो धीरे-धीरे मेरी आदत बनती गई।
फैमिली बैकग्राउंड कैसा रहा आपका?
फैमिली बैकग्राउंड, मैं एक बहुत ही मध्यम परिवार से बिलोंग करती हूँ, मिडिल क्लास फैमिली से, और शायद इसीलिए मेरे अंदर बहुत ज़्यादा सिद्धांत हैं, क्योंकि ये सच में देखा जाता है कि मिडिल क्लास फैमिलीज़ में सबसे ज़्यादा बच्चों के वैल्यूज़ पे ध्यान दिया जाता है, उनकी अपब्रिंगिंग पे ध्यान दिया जाता है और उन्हें बड़े छोटों का मान सम्मान, अपनी पर्सनैलिटी और सारी चीज़ों को किस तरीके से उन्हें अपग्रेड करना है, ये सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। तो मेरे पेरेंट्स ने भी मुझे ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सिखाई, शायद इसीलिए आज मैं इस हुनर के साथ आज यहाँ आपके साथ बैठी हूँ।
पलक जी, आप इतने अच्छे अच्छे सोशल कार्य कर रही हैं, चाहे वो चाइल्ड डेवलपमेंट की बात हो या वुमेन एम्पावरमेंट की बात हो या इन्वायरमेंट की बात हो, आपने बहुत अच्छे कार्य किए हैं। तो इसमें आपके मिस्टर का कितना सहयोग रहता है?
उनका हमेशा बहुत सहयोग रहता है, क्योंकि अगर उनका सहयोग नहीं होगा तो डेफिनेटली मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगी। तो जब से शादी होके मैं छत्तीसगढ़ आई हूँ तो मुझे छत्तीसगढ़ बड़ा अच्छा लगता था, बड़ा शांत सा और बहुत ही एक मीडियम ये कहा जाए राज्य है, जहाँ पे बहुत मतलब मीठे भाषी लोग हैं और बहुत अच्छे सरल स्वभाव के लोग हैं। तो पहले मुझे बड़ा लगा कि मैं महाराष्ट्र से आई हूँ तो बहुत सारे चेंजेस थे, बट आशीष जी का बहुत बड़ा रोल रहा है कि उन्होंने मुझे यहाँ के लोगों के हिसाब से मुझे ढाला कि यहाँ का कल्चर किस तरीके से है, और बाहर काम करने के लिए हमेशा उन्होंने मुझे प्रेरित किया है कि कैसे तुम ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकती हो। घर से हमेशा मुझे पूरा सपोर्ट मिला है उस चीज़ के लिए।
आप एक डिफरेंट कल्चर से आई थी, मतलब महाराष्ट्र का कल्चर और छत्तीसगढ़ के कल्चर में काफ़ी अंतर है, तो क्या डिफरेंसेस लगे आपको वहाँ और यहाँ के कल्चर में?
जी। वहाँ और यहाँ के कल्चर में एक्चुअली महाराष्ट्र में मैं Nagpur से बिलोंग करती हूँ, तो Nagpur जो स्टेट है वो भी बड़ा मीडियम स्टेट कहलाता, मीडियम शहर कहलाएगा सिटीज़ अगर कंपेयर की जाए। जैसे आप मुंबई पूना में देखेंगे तो थोड़ा सा वहाँ का मराठी कल्चर अलग है, बट Nagpur में बहुत मिक्स कल्चर के लोग रहते हैं। तो मेरी अपब्रिंगिंग वैसी ही हुई है, पूरी एजुकेशन वहीं से हुई है। तो उसके बाद जब मैं यहाँ छत्तीसगढ़ आई हूँ तो मुझे हालांकि बहुत सारी चीज़ें डिफरेंस थी, स्टेट अलग है, शहर अलग है, लेकिन उसके बावजूद मुझे ऐसा लगा कि बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। वहाँ पे भी लोग इतने ही प्यारे और मीठे स्वभाव के थे जितने छत्तीसगढ़ में बिलासपुर में मुझे लगा।
जी जी। आपने एक एनजीओ फॉर्म किया हुआ है, WISDOM TREE FOUNDATION, क्या उद्देश्य है आपके एनजीओ का?
जी। WISDOM TREE FOUNDATION का मेजर उद्देश्य है प्रकृति, वुमेन एम्पावरमेंट, चाइल्ड डेवलपमेंट और माल न्यूट्रिशन।
जी।
हम लोग ये सारे एरियाज़ पे वर्क कर रहे हैं और जब मैं ये सारे एरियाज़ में अच्छा काम, मुझे जिस दिन फील होगा कि मैं अच्छा काम कर रही हूँ, अभी आप लोगों को फील हो रहा है बट मुझे नहीं लग रहा है कि मैं उस ऊंचाई तक पहुँची हूँ कि जिस दिन मुझे मेरे मन में ये सेटिस्फेक्शन आएगा, तो जब मुझे ये सारा फील होगा कि हाँ मैं ये सारे लेवल मैंने अच्छे से कवर कर लिए हैं और इनमें मैं अच्छा काम कर रही हूँ, तो डेफिनेटली मेरा पांचवा जो एरिया रहेगा वो टेक्निकल अपग्रेडेशन पे वर्क करूँगी ऑल ओवर छत्तीसगढ़ के लिए।
आप Chouksey इंजीनियरिंग कॉलेज के डायरेक्टर भी हैं और आपके पास बहुत बड़ा स्कोप है अभी आगे करने के लिए, तो छत्तीसगढ़ के युवाओं को कहाँ ले जाना चाहती हैं आप?
जी। जैसा कि मैंने आपसे अभी अभी एक एकदम, अ, रिसेंटली ये बात कही कि टेक्निकल अपग्रेडेशन, क्योंकि शायद मैं उस संस्थान से जुड़ी हुई हूँ जो कि, अ, सबसे क्रांति का काम कह, कह लीजिए कि रिवॉ-, रिवॉल्यूशनरी एक्ट था जो मेरे father in law Jainarayan Chouksey जी ने 93-94 में स्टार्ट किया था। मध्य प्रदेश का सबसे पहला private engineering college L N C T group of colleges के नाम से।
उसके बाद यहाँ पे जब हम लोग आए हैं बिलासपुर में, तो यहाँ पे भी 2000 हाँ, 2000 में होम्योपैथी का हमारा पहला प्राइवेट कॉलेज स्टार्ट हुआ था। तो हम लोगों ने हमेशा अपग्रेडेशन पे वर्क किया है। तो मैं उनको देखते हुए मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं, तो मैं भी एक रिवॉल्यूशनरी एक्ट करना चाहती हूँ। इसीलिए मैं आपसे वो टेक्निकल अपग्रेडेशन की बात कर रही हूँ कि यहाँ पे जिस दिन छत्तीसगढ़ में ये होगा तो डेफिनेटली छत्तीसगढ़ के युवा सिर्फ स्टेट लेवल पे नहीं, नेशनल लेवल पे नहीं, मैं इंटरनेशनल लेवल पे यहाँ के युवाओं को देखना चाहती हूँ।
कोरोना काल में आपने लोगों की बहुत सेवा की है, प्रेगनेंसी पीरियड में जाकर आपने समाज में बहुत बहुत सेवा की है, जैसा हमने सुना है, देखा है। तो उस दौरान आपको डर नहीं लगा कि मतलब कोरोना चल रहा है, जब लोग अपने परिवार वालों से मिलने में हिचकते थे तब आपने समाज में जाके सेवा की?
जी। उस वक्त कभी कभी बीच में बहुत डर लगता था जब लोग कहते थे अ, मुझे बाहर से सबके फ़ोन्स आते थे कि तुम प्रेग्नेंट हो, सेवेंथ एट मंथ स्टार्ट है और ऐसे में बाहर जा रही हो, बहुत रिस्की है, तुम अपने साथ बच्चे की भी जान खतरे में डाल रही हो। तो फिर मैं सोचती थी कि शायद अ, मुझे थोड़ा सा थोड़ा सा डिस्टेंस बनाना चाहिए। लेकिन फिर मेरे पास जब कभी किसी का कॉल आता था या कभी किसी को मदद की ज़रूरत होती थी, तो मुझे उस वक्त एक ही चीज़ की एहसास थी कि शायद मुझसे ज़्यादा किसी और को मेरी ज़रूरत है और मैं इतनी सक्षम हूँ कि मेरे पास वो कॉल आ रहा है, तो भगवान ने अगर मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी है कि मैं किसी के लिए कुछ कर सकूँ, तो पहले मुझे वो सेवा कर लेनी चाहिए, फिर बाकी तो वो खुद सबका ख्याल रख ही लेंगे। तो शायद इसीलिए मैं मतलब पूरी प्रेगनेंसी के दौरान मैं एक बार भी पॉजिटिव नहीं हुई थी और बहुत अच्छे से मेरी डिलीवरी भी इतने अच्छे से नॉर्मल हो गई थी बिफोर टाइम होने के बावजूद। तो मैं इसको सच में एक भगवान का आशीर्वाद मानती हूँ कि आप सच्चे दिल से मानव सेवा करते हैं तो कहीं ना कहीं भगवान आपका बराबर साथ देते ही हैं।
सही है।
जी।
तो पलक जी, समाज के प्रति जो आपका दृष्टिकोण रहा है, आप एक मध्यम वर्गीय परिवार की रही हैं और आपने बहुत कुछ समाज को दिया है, तो अभी आगे और क्या? इतना कुछ तो आपने अचीव कर लिया, काफ़ी रिकॉग्निशन आपको मिल रहे हैं, बहुत सारे मिनिस्टर्स ने भी अवार्ड्स दिया है आपको, अब आगे और क्या?
Thank you so much Akhilesh ji, आपने बहुत बड़ी बात बोल दी है कि बहुत सारे अचीवमेंट्स मैं कर चुकी हूँ, लेकिन मैंने शुरुआत में भी यही कहा था कि अभी शुरुआत है, मुझे नहीं लगता कि मैंने कुछ अचीव किया है, अभी मुझे बहुत कुछ करना है और उसके लिए जो समाज के लिए मुझे करना है उसके लिए मुझे समाज का ही सहयोग चाहिए, यहाँ के लोगों का ही सहयोग चाहिए, तभी हम लोग सब मिलके ही कुछ अच्छा कर पाएंगे। तो जिस दिन मुझे लगेगा कि हम एक लेवल ऊपर आ गए हैं, तब मैं बोलूँगी कि हाँ, ये मेरा अचीवमेंट है। अभी सिर्फ हम लोग बेसिक लेवल पे काम कर पा रहे हैं, तो उसके लिए मुझे अभी बहुत मेहनत करनी है।
आज के युवाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे? आज का युवा जो सोशल मीडिया में उलझा हुआ है सिर्फ, उसे क्या संदेश देना चाहेंगी आप?
आज के युवाओं को मैं अपनी तरफ से एक बहुत इम्पोर्टेंट संदेश देना चाहूँगी, जो मैं अपने कॉलेज में भी बच्चों से हमेशा कहती हूँ कि सबसे पहले आपको अपने ऊपर फोकस करना है। अपने ऊपर फोकस करना मतलब आज कहीं ना कहीं बच्चे बहुत सेल्फ सेंटर्ड हो गए हैं, सिर्फ अपने बारे में, अपनी प्रायोरिटीज़ और अपने सेल्फ केयर और सेल्फ लव के बारे में सोचते हैं। तो मैं आप सभी से एक चीज़ कहूँगी कि सबसे पहले सबसे पहले आपको अपना दायित्व समझना है अपने परिवार के प्रति, अपने माता-पिता के प्रति। आप ये चीज़ मत भूलिए कि आप किसी भी जनरेशन में चले जाइए, ये एक ऐसा लाइफ सर्कल है जो गोल घूम के वापस आता है। आज आप यंग हैं, फिर आप धीमे से मैच्योर होंगे, फिर धीमे से आप ओल्ड एज में आएंगे। उस वक्त आपको तब रियलाइज़ होगा कि परिवार का महत्व क्या होता है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को यही राय देना चाहती हूँ कि सबसे पहले अपने पेरेंट्स को आप ऑनर करें, उनकी कही बातों को मानें, उसके बाद अपने देश के प्रति एटलीस्ट आप एक अच्छा कार्य ज़रूर करें। यानी अगर आप महीने भर में कोई आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो एटलीस्ट एक दिन आप अपना डेडिकेट करें कि मैं किस तरीके से सोशल कॉज कर सकूं, चाहे वो रोड की साफ़ सफाई करना हो, चाहे अपने घर घर के आसपास के किसी भी एरिया में आपको लगता है कि यहाँ पे कोई एक अच्छा सा सेमिनार करना चाहिए या लोगों को जागरूक करना चाहिए। अगर हर एक युवा अपनी दायित्व अपना दायित्व समझ के लोगों को जागरूक करना शुरू कर दे तो मुझे लगता है कि भारत से ज़्यादा सक्सेसफुल और कोई राज कोई भी देश नहीं हो सकता और छत्तीसगढ़ से ज़्यादा बेहतर कोई दूसरा राज्य नहीं बन सकता, क्योंकि युवाओं में जो शक्ति है वो किसी और में नहीं है। तो युवाओं को सबसे ज़्यादा सेल्फ डिसिप्लिन होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा लाइफ को पंक्चुअलिटी के साथ जीने की ज़रूरत है और तीसरा मोबाइल से थोड़ा दूर होने की ज़रूरत है, तभी आप सेल्फ डेवलपमेंट करेंगे। आप बुक्स के साथ समय बिताएं और सेल्फ अपग्रेडेशन पे वर्क करें। Thank you so much.
Palak ji, आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Ji, thank you so much अखिलेश ji.
और उम्मीद करते हैं कि आप समाज के लिए ऐसे ही लगातार अच्छे कार्य करते रहेंगे।